Logistic regression जो है ये लीनियर रिग्रेशन की ही एक टाइप है, ठीक है। लेकिन लीनियर रिग्रेशन के अंदर हमने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखी हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे और फिर logistic regression की तरफ मूव करेंगे कि how it can actually affect different kind of parameters inside logistic regression. और लीनियर रिग्रेशन को मद्देनजर रखते हुए ये सारा कुछ हम देखेंगे। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ, then it would be easier for you guys to understand. यहाँ पे अगर आप चेक करें तो हमारे पास, अ, logistic regression जो है उसको हम देखते हैं। Logistic regression, logistic regression क्या होती है? Logistic regression बेसिकली आप तब चेक करते हैं जब आपके पास कोई classification की प्रॉब्लम आती है। तो पहली बात तो याद रखिएगा कि लीनियर रिग्रेशन के अंदर, लीनियर रिग्रेशन जो हमने कल पढ़ी थी, रिग्रेशन एक ऐसी चीज़ होती है जिसके अंदर आप क्या करते हैं, रिग्रेशन के अंदर आप बेसिकली न्यूमेरिक वैल्यू को प्रिडिक्ट करते हैं, न्यूमेरिक वैल्यू को प्रिडिक्ट करते हैं, ठीक है। जो logistic regression है, रिग्रेशन से तो हमें पता चलता है कि हमने न्यूमेरिक वैल्यू को ही प्रिडिक्ट करना है, लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ कि वाहिद logistic regression है जो classification के लिए यूज़ होती है और ये न्यूमेरिक वैल्यू को प्रिडिक्ट करने के लिए यूज़ नहीं होगी, ये चीज़ों को क्लासीफाई करने के लिए यूज़ होगी। जब हम चीज़ों को क्लासीफाई करते हैं तो दो तीन तरीकों से करते हैं। पहली ये चीज़ होती है कि जब आपके पास कोई भी डेटा है, डेटा के बेस पे आप डेटा को रीड आउट करने के बाद या तो आप दो कैटेगरीज में डाल देते हैं जिसको हम बाइनरी classification बोलते हैं, फॉर एग्जांपल ट्रू या फॉल्स, या आप कह देते हैं जनाब मेल के या फीमेल के साथ ये मैच कर रहा है, या ज़ीरो है या वन है, या सर्वाइव्ड वर्सेस not survived, ठीक है। सो अगर आपके पास बुलियन ऑपरेटर के अंदर दो चीज़ें जब आप क्लासीफाई करते हैं तो इसको हम बोलते हैं बाइनरी classification, बाइनरी classification, ठीक हो गया। बाइनरी classification क्या होती है? ऐसी classification जिसके अंदर आपने जो चीज़ प्रेडिक्ट करनी है वो असल में दो वैल्यूज़ के अंदर प्रेडिक्ट हो रही है। सेकंड, आपके पास जो classification होती है उसको आप मल्टी क्लास classification बोलते हैं, मल्टी क्लास classification.
मल्टी क्लास classification क्या होती है कि अगर आपके पास एक वेरिएबल जिसे आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं वो ए है या बी है या सी है, यानी कि बाइनरी नहीं है। बाइनरी क्या होता है? दो वेरिएबल्स नहीं है, बल्कि दो कैटेगरीज नहीं है, दो या दो से ज़्यादा कैटेगरीज हैं। तो हम जब किसी चीज़ की प्रेडिक्शन करते हैं इन कैटेगोरिकल वेरिएबल, तो हम उसको बोलते हैं कि जी ये classification है। मल्टी क्लास तब होगी जब दो से ज़्यादा हमारे पास क्लासेस होंगी जिनमें हमने क्लासीफाई करना है, क्योंकि ये जो वेरिएबल्स के अंदर आपका डेटा होता है इनको हम क्लासेस बोलते हैं। अगर दो वेरिएबल्स के अंदर करना होगा तो हम उसे बोलते हैं बाइनरी classification, ठीक है। True false, male female, zero one, survived not survived, ये बाइनरी classification की एग्जांपल है। अगर मैं कहूँ कि जो शर्ट का कलर है वो ग्रीन है, ब्लू है या आपका रेड है, ये तीन क्लासेस हो गई हमारे पास, तो ये मल्टी क्लास classification हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद एक और classification की टाइप आती है जिसको हम बोलते हैं multi label classification. Multi label classification ये एक ऐसी classification होती है जिसके अंदर आप डेटा को मल्टीपल लेबल्स देते हैं, मल्टीपल लेबल्स देते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक आपकी मूवी है, आजकल जिसका नाम चल रहा है मूवी का, एनिमल मूवी को देख लेते हैं। एनिमल मूवी है, आप इसको कौन-कौन से लेबल्स देंगे? ऑब्वियसली पहली चीज़ ये hindi मूवी है, ठीक है। दूसरी इसको बॉलीवुड भी कह सकते हैं। तीसरा लेबल इसके साथ ये भी आ सकता है कि जनाब ये से फॉर एग्जांपल के बॉक्स ऑफिस पे छाई हुई है तो बॉक्स ऑफिस की कैटेगरी भी इसके साथ आप लगा सकते हैं। इसको आप कह सकते हैं कि ये इसके अंदर थ्रिलिंग, थ्रिलिंग काफ़ी चीज़ें हैं तो थ्रिलर भी आप इसे बोल सकते हैं, एक्शन भी बोल सकते हैं। तो अगर आप एक से ज़्यादा लेबल एक ही चीज़ को लगाएंगे, इसको हम बोलते हैं मल्टी लेबल classification, ठीक है। सो मल्टी लेबल classification आज के दौर में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है और ये तब यूज़ होगी जब आप एक ही चीज़ को मल्टीपल लेबल्स लगा देते हैं, ठीक है। अब हमारे पास logistic regression जो है ये classification के लिए यूज़ होती है। By the way classes classification की तीन टाइप्स हैं, binary classification, multi class classification and multi label classification. Binary classification के लिए मोस्ट ऑफ द टाइम आपका logistic regression का एल्गोरिथम जो है वो यूज़ होता है। लीनियर रिग्रेशन की जब हम बात करें तो जो हमने कल भी पढ़ा है, लीनियर रिग्रेशन एक ऐसी रिग्रेशन की टाइप है जिसके अंदर हम न्यूमेरिक वेरिएबल को प्रेडिक्ट करते हैं। Logistic regression भी रिग्रेशन की टाइप है, but this is used for classification. ये एल्गोरिथम classification के लिए यूज होता है, ये चीज़ आपने माइंड में रखना है, ठीक है। अब लीनियर रिग्रेशन और logistic regression में कौन सी चीज़ सिमिलर है? हमारे पास जब हमने x की बेस पे y को प्रेडिक्ट करना होता है तो x की जितनी मर्जी वैल्यूज़ हों, xi मैंने लिखा है x1 हो, एक्स टू हो, एक्स थ्री हो या जितने भी हों, इनका लीनियर कॉम्बिनेशन मिल के वाई को बनाता है। यानी कि इन सारे वेरिएबल्स का linear combination, linear combination of all these variables actually make up a Y label, ठीक है। और इन चीज़ों से हमारे पास काफ़ी जो, अ, लीनियर कॉम्बिनेशन की बेस पे जब हमारे पास वाई प्रेडिक्ट होता है तो वो हम इस वजह से इसको लीनियर रिग्रेशन बोलते हैं, ठीक है। अब हमारे पास लीनियर कॉम्बिनेशन से कई किस्म के जो, अ, सूरत हाल है वो जन्म लेती है, बट आहिस्ता आहिस्ता हम इन चीज़ों को देखेंगे और समझेंगे कि किस तरीके से हमारे पास logistic regression काम करती है। आपको जो चीज़ मद्देनज़र रखनी है, जब भी रिग्रेशन का नाम आए और ख़ास तौर पे logistic regression का आए, this algorithm is use to classify the data. This is not for the regression problem. This logistic regression is used to classify the data, use for classification, ठीक है, classification. अब ज़ाहिरी बात है हमारे पास जब हम चीज़ों को क्लासीफाई करते हैं, क्लासीफाई करते वक्त हमारे पास काफ़ी किस्म की लेबल्स आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल, एक ट्रू है, एक फॉल्स है, एक येस है, एक नो है। अगर मैं येस कहता हूँ तो मेरे पास कोई एवेल्यूएशन मैट्रिक भी होना चाहिए कि ये येस जो मैंने बोला है ये कितना ट्रू है, कितना एक्यूरेट है, ठीक है, कितना प्रिसाइज है, कितना इसको हम एक बेस्ट वैल्यू बोल सकते हैं। जैसे हमने लीनियर रिग्रेशन के अंदर डिफरेंट मैट्रिक्स देखेंगे, देखे थे, इसी तरह classification के भी मैट्रिक्स होते हैं। तो यहाँ पे आपको जो बात समझनी है वो ये है कि classification के मैट्रिक्स लीनियर रिग्रेशन या रिग्रेशन से बिल्कुल डिफरेंट होंगे। तो इन दोनों के मैट्रिक्स का मतलब ये है कि जब भी आप रिग्रेशन की प्रॉब्लम कर रहे होंगे तो जब आपने उस मॉडल को वैल्यूएट करना है आपको रिग्रेशन के मैट्रिक्स यूज़ करने पड़ेंगे। जब आपने classification की प्रॉब्लम को हल करना है तो classification के मैट्रिक्स यूज़ करने पड़ेंगे। वो कौन-कौन से मैट्रिक्स हैं अभी हम देखते हैं अपने अगले लेक्चर के अंदर।